हेलो दोस्तों सवागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल क्रेट बैल से अतुल में मैं हूँ आपका दोस्त अतुल गोईल आज हम बात करेंगे फिर से मतूत फाइनेंस की जो की उपर के लेवल से अच्छा खासा क्रेक्ट हो चुका है और कहां पर यह बेस बनाता ह सब्सक्राइब नजरा रही है पहले सपोर्ड की तरह काम किया और अब भी इसके उपर स्टोक पर लेता हुआ नजर आ रहा है तो देखेंगे ब्रेक हुआ है नहीं के लिए पर बना रहा है और आप देख सकते हैं यहां तक ने इस लाइन को मैंटें किया उपर से नीचे ज बट इसको break नहीं कर पाया, तो इस जो पहले resistance line थी, फिस lift push line बनी उसको भी इसने break किया और इसके बाद देवर देखे जो नीचे की support line थी उसके भी नीचे की closing इसने दी तो अभी जो closing हुई है वो इस level के उपर नहीं आई है आप देख सकते हैं क्लियर ली हलका सा इसके नीचे ही है तो स्टोक जो है इस चीज में स्ट्रगल करता हूँ नजर आ रहा है बीकली चार्ट पर देखेंगा आरहे से 32 के आसपास की है जानी स्टेंथ इसके अंदर कम नजर आती है इसके बाद देखेंग यहां पर क्या हो रहा है कि जो निचे की लाइन थी बीकली चार्ट के उपर वो तो निचे क्लोज हुई है बट यहां पर देखेंगे जो निचे का लेबल था 1110 रुपे का काफी important लेबल है उसके आसपास फिर से bounce back होता है और यहां पर जो है इस लाइन के उपर डेली चार होगी तब ही इसके अंदर फिर से कोई चाल बंती हुई नजर आएगी तो पहला जो रहेगा वह इस लाइन के आसपास ही रहेगा जो की है बारा सो दस रुपे के आसपास का अगर उसको क्रोस करता है तो बारा सो नब्बे तेरा सो के बीच में स्टोक जो है जाता हो नजर सकता है बट कंडिशन यही है कि पहले इसके उपर क्लोजिंग देना जुरूरी है अगर इसके निचे स्टोक टिकता है तो सबसे बड़ी बात होगी यह लाइन जो है फिर रिजिस्टेंस की तरह काम करना स्टार्ट करेगी और स्टोक इसके निचे वीक होता हो नजर आएग तो अलमोस्ट कि आप दिरे दिरे यहां पर और इसके बीच पर कंसॉलिडेट कर सकता है बट उसको भी ब्रेक करेगा तो एक जर चालिस तक पहुंच सकता है बट अगर स्टोक इस लाइन को क्रोस कर लेता है तो एक अच्छा पोजिटिव सेंटिमेंट बन सकता है और उपर यहां पर देख सकते हैं एक अच्छा बांस बैक इसका अंदर हुआ उसके बाद एक जो गैप डाउन ओपनिंग होती है तो स्टोक यहां पर नीचे आता हो नजर आता है अब फिर से इस लाइन के ऊपर इस टाइप से चड़ता हो नजर आ रहा है इसके ऊपर की क्लोजिंग कर स्टोक देता है तो काफी important है जो कि बनते हैं लगबख 1172 पर के आसपास के level अगर इसके ऊपर की closing दे रहता है तो काफी important है और sentiment positive होगा और एक uptrend फिर से start होता हो नजर आ सकता है जो स्टोक उपर से निचे इस type से आ रहा था आप आप देख सकते हैं एक breakout यहां पर टु 1172 के अपर की किम्म आधि यह नहीं आती है अगर से नीचे की क्लोजिनिंग आता है तो चै्टश को कर सकता है उसको भी ब्रेक करता है तो 1400 तक भी जाता हो नजार आसकता है वंदा पर करके रखना है 1210 और इसके बाद 1300 के आसपास के थैंक यू धन्यवाद